गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। हम लोगों ने लास्ट क्लास में SIMPLE इंटरेस्ट के बारे में पढ़ा था कि SIMPLE इंटरेस्ट क्या होता है। मैंने आपको कंपाउंड इंटरेस्ट के बारे में भी बताया था। कुछ टर्मिनोलॉजीज थी SIMPLE इंटरेस्ट से रिलेटेड, जैसे कि बोरोअर, लेंडर, ठीक है। इसके अलावा अमाउंट क्या होता है, प्रिंसिपल क्या होता है, इंटरेस्ट क्या होता है। हमने लोन्स के बारे में पढ़ा था कि कितने अलग-अलग टाइप के लोन्स होते हैं, उनमें क्या-क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट होती है, ठीक है ना। थोड़ा सा मैंने आपको कंपाउंड इंटरेस्ट के कंसेप्ट के बारे में भी बताया था। फिर हमने इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। तो आज के लेक्चर का ये मोटो है कि हम कंपाउंड इंटरेस्ट को और अच्छे से सीख सकें, ठीक है ना, कि ये कहाँ कहाँ <clears throat> इसके कितने एग्जाम्स में कितने अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है ना, और किस किस तरीके से, हर पॉसिबल तरीके से इसके क्वेश्चंस बन सकते हैं, ठीक है। तो वो हम जो है इस लेक्चर में सीखेंगे। और इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला होता है जो मैंने आपको पहले भी पढ़ाया था स्टूडेंट्स, हमेशा याद रखना, S I is equal to P into R into T upon hundred. P is for principal, R is for rate of interest and T is for time, ठीक है। जहाँ पर एस आई क्या होता है, SIMPLE इंटरेस्ट होता है। आप इस एस आई को जब पी से ऐड करते हैं तब आपको क्या मिलता है, final amount. Is that clear? चलो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम लोग अब क्या करेंगे, कुछ अच्छे से क्वेश्चंस कर लेते हैं। तो I have selected some very good questions for all of you, ठीक है। सबसे पहले मैंने क्या किया है, इसके लिए मैंने जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस है एन एस टी 2009 से N S T S C 2014 तक के मैंने सारे क्वेश्चंस आपके लिए यहाँ पर इस पेपर पे लिख लिए हैं। हम वो क्वेश्चंस पहले सॉल्व कर लेते हैं, they are comparatively much easier, ठीक है ना। तो हम पहले वो क्वेश्चंस कर लेते हैं, आपको थोड़ा डिफरेंट भी लगेगा, ठीक है। और उसके बाद हम और मीडियम क्वेश्चंस कर लेंगे, फिर कुछ इजी क्वेश्चंस भी कर लेंगे, तो सारी चीज़ें पिकअप हो जाएंगी। तो N S T S C 2009 में क्वेश्चन आया हुआ है, इसको हम लिखते हैं। सबसे पहला वाला क्वेश्चन है, a sum of money, a sum of money of rupees 1600, ठीक है, lent at S I of 12.5% per annum will become, will become twice in how many years, ये पूछ रहा है। देखो <clears throat> क्वेश्चन क्या है कि हमारे पास एक सम है मनी का, ठीक है ना, मतलब एक पर्टिकुलर प्रिंसिपल अमाउंट है जो कि 1600 रुपीज़ का है। अगर हमने उसको ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट पर एनम की रेट पर मैंने अगर इसको किसी को दिया, ठीक है ना, तो इंटरेस्ट रेट कितनी आ गई, 12.5% पर एनम will become twice, मतलब वो जो अमाउंट है वो, वो जो हमारा प्रिंसिपल अमाउंट है वो ट्वाइस बन जाए। इसका मतलब कि हमारा जो प्रिंसिपल है, ठीक है ना, प्रिंसिपल तो हमारे पास क्या हो जाएगा, रुपीस पी मान लिया, ठीक है ना। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या क्या हो जाएगी, क्या हो जाएगी मतलब 12.5%, ठीक है ना। टाइम हमसे पूछा है और अमाउंट इसने क्या बोला है, अमाउंट हमारा क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा, मतलब टू पी हो जाए, ठीक है ना। तो इसके लिए सबसे पहले मुझे ऐसा ही फाइंड करना पड़ेगा। इसके लिए एक फॉर्मूला होता है, amount is equal to principal plus simple interest, ठीक है ना। तो फॉर्मूला ये लगेगा, principal plus P into R into T upon hundred. ये क्लियर हुआ आपको, ठीक है। अब अमाउंट जो है वो क्या बन जाएगा, ट्वाइस ऑफ प्रिंसिपल, और यहाँ पर भी ये पी ही रहेगा, प्लस पी आर कितनी है, 12.5 मल्टीप्लाई बाय टी, टी मेरे से पूछा है, अपॉन 100। ये चीज़ क्लियर हुई। अमाउंट क्या बन जाएगा, twice of P, principal already P है, ठीक है ना। फिर ये पी आर टी, इसमें पी तो पी ही रहेगा क्योंकि प्रिंसिपल अमाउंट है, आर 12.5 हो जाएगा, टी क्या हो जाएगा इसके अंदर टाइम जो हमें कैलकुलेट करना है, अपॉन 100। अब इस पी को मैं इधर शिफ्ट कर देती हूँ तो ये क्या आ जाएगा, P, P will be equal to P into 12.5, इसको 125 अपॉन इसको 1000 कर देते हैं, क्योंकि यहाँ से एक डेसिमल हटा तो यहाँ पर एक नीचे एक ज़ीरो आ जाएगा। ये क्लियर हुआ। अब आप देखना इस पी से ये वाला पी कट जाएगा, ठीक है ना। तो ये जो टाइम आएगा वो क्या हो जाएगा, thousand upon one twenty five will be equal to your time. 1000 उधर चला जाएगा, 125 नीचे। अब इसको हम क्या करेंगे, 5 से मल्टीप्लाई कर, डिवाइड करके देख लेते हैं। फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, ठीक है। 25 किस पे जाता है, 25 फोर ज़ा हंड्रेड होता है, तो 25 एट ज़ा टू हंड्रेड। तो टाइम हमारे पास अल्टीमेटली कितना आ गया, 8 ईयर्स। 8 ईयर्स के अंदर अगर हमने किसी को 1600 रुपये दिए हैं, ठीक है ना, कितनी रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, 12.5 रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, तो वो 8 साल के अंदर क्या हो जाएगा, ट्वाइस ऑफ पी, मतलब क्या बन जाएगा, इसका डबल बन जाएगा। ये क्लियर हुआ आपको। पी जो है, देखो हम लोग यहाँ पर, अच्छा एक चीज़ का ध्यान रखना, मैंने यहाँ पर पी की जगह 1600 नहीं डाला, पी की जगह मैंने पी डाला क्योंकि अल्टीमेटली पी और पी आर एच एस और एल एच एस से कट रहे थे। अगर आपको करना है तो आप अमाउंट को 3200 ले सकते हो, प्रिंसिपल को 1600 ले सकते हो, तब भी जब आप सॉल्व करोगे ना तो आपको अल्टीमेटली आंसर क्या आएगा, 80 आएगा। क्या होता है कि जब आप बार-बार क्वेश्चंस, अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस को आप जब ज़्यादा प्रैक्टिस करते हो ना तो आपको अपने आप पता चल जाता है एक आपके दिमाग में ही एक पर्टिकुलर कैलकुलेशन हो जाती है कि हाँ इसके अंदर क्या है, ये पी और ये अपने आप, अ, आर एच एस और एल एच एस में कट जाएगा, ठीक है। तो उसके हिसाब से मैंने क्या किया था, मैंने यहाँ पर पी को जो है मैंने 1600 नहीं रखा, मैंने ए को 3200 नहीं रखा, क्योंकि मुझे पता था ये ऑलरेडी कट जाएगा। आई होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर हुआ और काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। N S T two, N S T S C 2009 में ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है ना। इसके बेसिस पे हम और क्वेश्चंस कर सकते हैं। N S T S C 2010 का एक क्वेश्चन आया, वो हम देख लेते हैं एक बार। <clears throat> हाँ, तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, a sum of money becomes 4 times, ठीक है ना। क्वेश्चन ये है, a sum of money becomes 4 times at S I in 10 years, you have to find R. आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालनी है। तो एक सम है मनी का, ठीक है ना, वो कुछ पर्टिकुलर मनी का सम होगा, ठीक है। अ, वो अपने ही, अ, क्या अपने ही सम के 4 टाइम्स, अ, बन जाता है अगर उसका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो कुछ पर्टिकुलर रेट ऑफ इंटरेस्ट हो और टाइम पीरियड क्या हो, 10 ईयर्स हो, और मेरे को ये कैलकुलेट करना है कि उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है। तो सबसे पहले मैं ये देखती हूँ, अगर मैं प्रिंसिपल को पी ही लेती हूँ, पी रुपीज़, तो अमाउंट कितना हो जाएगा, 4 मल्टीप्लाई बाय पी हो जाएगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट मुझे फाइंड करनी है और टाइम मुझे 10 ईयर्स दे रखा है। तो मेरे को पता है कि amount is equal to principal plus S I, मतलब amount is equal to principal plus P into R multiply by 10 upon 100, क्योंकि टाइम क्या है, 10 है, ठीक है, 10 ईयर्स। तो अमाउंट कितना हो जाएगा, 4 टाइम्स पी, तो four P is equal to P plus P multiply by R upon 10 आ जाएगा, ये 10 अपॉन 100 1 बाय 10 आ जाएगा। अब इस केस में पी को इधर ले जाओ तो ये थ्री पी हो जाएगा, three P is equal to P into R upon 10। अब ये पी से पी कट जाएगा तो 3 10 के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा और आर की वैल्यू आ जाएगी, R will be equal to 30। तो इस केस में हमारे पास जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो कितनी आ गई, 30%। 30% रेट ऑफ इंटरेस्ट पे अगर हम 10 साल के लिए किसी को कोई भी लोन दे तो वो 10 साल के अंदर अपने 4 गुना हो जाता है। मैंने अमाउंट को यहाँ पर क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट फाइंड करनी थी, एस आई देखो SIMPLE इंटरेस्ट जो होता है जब वो प्रिंसिपल अमाउंट में प्लस होता है तब जाके ही वो अमाउंट बनता है। तो कोई भी अमाउंट जो होता है प्रिंसिपल अमाउंट वो अपना डबल कब होता है, जब उसी अमाउंट में हम रेट ऑफ इंटरेस्ट ऐड कर देते हैं। तो आपको यहाँ पर ये नहीं करना था कि आपने एस आई निकाल लिया और आपने बोल दिया S I is 4 times of P, ये नहीं होगा। इसमें अमाउंट जो है वो क्या हो जाएगा, 4 टाइम्स पी आ जाएगा और उसके बेसिस पे आपको ये क्वेश्चन करना है। आई होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर हुआ हो। N S T S C 2010 में आया हुआ है। अब जो हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे वो N S T S C 2011 का आया हुआ है, एक बार उसको देख लेते हैं।
क्वेश्चन ये है, in how many years will 900 yield an interest of 324। देखो, इन हाउ मेनी ईयर्स, इसका मतलब मेरे से क्या पूछा है, टाइम पूछा है, ठीक है ना। विल रुपीज 900, इसका मतलब कि जो मेरा प्रिंसिपल अमाउंट है वो कितना हो जाएगा, rupees 900। Will yield an interest, अब ये जो इंटरेस्ट है एस आई, ये कितना हो जाएगा, रुपीज 324, और रेट कितना है, 12%। तो अब मेरे को क्या दे रखा है, इन्होंने एस आई दे रखा है ऑलरेडी 324, मेरे को प्रिंसिपल दे रखा है, मेरे को रेट दे रखा है, मेरे से टाइम पूछा है। इसमें सिंपल फॉर्मूला लगेगा, S I is equal to P multiply by R multiply by T upon 100। तो प्रिंसिपल कितना है 900 और रेट कितना है 12, टाइम हमसे पूछा है अपॉन 100, और यहाँ पर कितना आ जाएगा 324। ये चीज़ क्लियर हुई आपको। अब यहाँ से दो ज़ीरो और दो ज़ीरो कट जाएंगे, ये यहाँ पर क्या आ जाएगा three twenty, three twenty four upon nine multiply by twelve is equal to T. ये 9 और 12 साथ में क्या आ जाएंगे, डिनोमिनेटर में आ जाएंगे। अब आप इसको सॉल्व कर लो, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। तो हमारे पास अल्टीमेटली कितना आ गया, time is equal to 3 years. Time हमारे पास 3 साल आ गया जब हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। क्लियर हुई ये चीज़ आपको। अब हम क्या करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं जो N S T S C 2012 के अंदर आया हुआ है। हम ये वाला क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार। <coughs> N S T S C 2012 में क्वेश्चन आया हुआ है। In how many years, sorry, the, the S I on a sum of money is one by ninth of the principal. S I जो है किसी भी मनी पर वो वन बाय नाइन्थ है प्रिंसिपल अमाउंट के, ठीक है ना। And the number of years is equal to be R percent. जो मेरे पास टाइम है वो रेट ऑफ इंटरेस्ट के क्या है, इक्वल है। I have to find R, ठीक है ना। अब देखो इसमें क्या है, इस क्वेश्चन में ही दे रखा है कि जो मेरा SIMPLE इंटरेस्ट है, ठीक है ना, SIMPLE इंटरेस्ट जो है वो प्रिंसिपल अमाउंट के वन बाय नाइन्थ है, ठीक है ना। और नंबर ऑफ ईयर्स जो है वो रेट ऑफ इंटरेस्ट के क्या है, इक्वल है। तो I have to find the rate, ठीक है। अब देखो इस क्वेश्चन में क्या होगा, सबसे पहले S I, S I is equal to P multiply by R multiply by T upon 100। अब एस आई क्या दे रखा है, one by ninth of principal, तो पी बाय नाइन हो जाएगा, यहाँ से ये भी पी हो जाएगा। Rate of interest is already equal to T, तो मैंने क्या किया, अच्छा इसको ऐसे कर दो, हमें आर फाइंड करना है ना, हमें अल्टीमेटली आर फाइंड करना है और हमें T is equal to R दे रखा है, तो हम टी को आर लिख लेते हैं ताकि हमारी इक्वेशन में आर ही रह जाए, ठीक है ना। ये आर आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा अपॉन 100, ठीक है। तो अब देखो हमारे साथ इसको कैसे सॉल्व करेंगे? हाँ, हमने टी को यहाँ पर क्या लिख दिया, आर लिख दिया। अब देखो यहाँ से पी से पी कट गया, ये हंड्रेड अपॉन नाइन आ जाएगा और ये क्या आ जाएगा, R multiply by R, R square. तो अल्टीमेटली यहाँ पर आर की वैल्यू क्या होगी, टेन अपॉन थ्री, ठीक है ना, क्योंकि हंड्रेड किसका स्क्वायर होता है, टेन का स्क्वायर होता है, और, अ, नाइन किसका स्क्वायर होता है, थ्री का स्क्वायर होता है। तो आर रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी आ जाएगी, ten upon three percent. Clear हुई ये चीज़ आपको? अगर आपको ऑप्शन में दे रखा है कि एक मिक्स्ड फॉर्म के अंदर है, मिक्स्ड, अ, फ्रैक्शन के फॉर्म में, तो आप उसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में भी कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है ना। तो हमारा ये क्वेश्चन जो है आई होप आपको क्लियर हुआ हो। और, अ, अब देखते हैं हम, और अगर हमें अच्छे क्वेश्चंस अगर मिल सके इससे रिलेटेड तो हम और अच्छे क्वेश्चंस करते हैं। मैंने आपको N S T S C के, N S T S C के काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करवा दिए हैं। अ, ये पाँच क्वेश्चंस थे, मैंने आपको आई थिंक पाँचों क्वेश्चंस करवा दिए। एक क्वेश्चन मैं आपको और करवा देती हूँ जो N S T S C two thousand eleven में आया था, ठीक है ना। एन एस टी एस वो भी क्या है कि एक इसकी ही तरीके से है, जो हमने पहले क्वेश्चंस कर रखे हैं उनके तरीके से ही ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन है नया वाला, तो हम देख लेते हैं एक बार। और वो क्वेश्चन ये बोल रहा है कि a sum of money, um, will become double in eight years. तो इसका मतलब कि, अ, हमें प्रिंसिपल अमाउंट अगर मैंने पी लिया तो अमाउंट मेरे पास क्या हो जाएगा, ट्वाइस ऑफ पी हो जाएगा। और जो मेरे को टाइम दे रखा है वो एट ईयर्स ऑलरेडी दे रखा है। तो मेरे से ये पूछा है at what rate percent per annum, मतलब मेरे को क्या फाइंड करना है, आर फाइंड करना है। तो देखो इसके अंदर वही वाला फॉर्मूला लगेगा, S I plus principal is equal to amount, amount is equal to twice of P which is equal to P plus P multiply by R कितना है हमको फाइंड करना है, टी ऑलरेडी एट है अपॉन हंड्रेड। अब हमने क्या किया, ये टू पी में से पी माइनस किया, P is equal to P multiply by R multiply by eight upon hundred, P से पी कट गया, hundred upon eight is equal to R आ गया। अब इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, टू फोर ज़ा एट और टू फाइव ज़ा टेन, फिफ्टी अपॉन फोर आ जाएगा। और ये अल्टीमेटली कितना आ जाएगा, rate of interest is equal to twenty five upon two percent, ये चीज़ आ जाएगी, ठीक है ना। तो हमने क्या किया, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी आ गई, twenty five by two, twelve point five अगर हम करें तो twelve point five rate of interest पे क्या हो जाएगा, ये जो अमाउंट है ये अपना डबल हो जाएगा आठ साल के अंदर। ये चीज़ क्लियर हुई, ठीक है। अब मैंने आपको N S T S C से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आते हैं, मतलब <coughs> जिस जिस पैटर्न के क्वेश्चंस आए हुए हैं प्रीवियस, प्रीवियस ईयर्स में स्टार्टिंग फ्रॉम two thousand nine till two thousand twelve या फोर्टीन, तो हम लोगों ने वो देख लिए हैं, ठीक है ना। अब हम और कुछ अच्छे लेवल के क्वेश्चंस कर लेते हैं। मैंने आपको बोला था ना, देखो कॉम्पिटिटिव लेवल पे आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हो कि क्वेश्चंस जो हैं वो काफ़ी अच्छे लेवल के हैं, मतलब क्योंकि कॉम्पिटे-, कॉम्पिटिशन का पर्पस क्या होता है, स्टूडेंट्स के बीच में कॉम्पिटिशन क्रिएट करना, ठीक है। तो आप उस केस में ये आप नहीं एक्सपेक्ट कर सकते हो कि ईजी क्वेश्चंस आ जाएँ, अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आएँगे। हमने SIMPLE INTEREST से रिलेटेड काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस कर लिए हैं जिसमें चीज़ें घुमा फिरा करके आती हैं और आपको अमाउंट को ट्वाइस ऑफ पी लेना पड़ेगा और रेट को भी टी के इक्वल करना पड़ेगा। आपने कभी प्रीवियस क्वेश्चंस में देखा ही होगा। तो उन क्वेश्चंस के अंदर तो क्या है कि ये चीज़ आ गई है, मतलब ये ऐसे ऐसे टाइप के क्वेश्चंस हैं तो हमने कर लिए हैं अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस। बाकी और क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं कि हमने क्या किया, एक ही आदमी को ए-, एक, एक अमाउंट दिया कुछ पर्टिकुलर रेट ऑफ इंटरेस्ट पे और कुछ पर्टिकुलर टाइम पे, और दूसरे ही हमने पर्सन को पर्टिकुलर रेट पे पर्टिकुलर टाइम में वही सेम अमाउंट दिया है, ठीक है ना, उधार पे, तो दोनों का रेट ऑफ इंटरेस्ट में किसका ज़्यादा है, कुछ वो क्वेश्चंस बन सकते हैं। कुछ इस टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं कि हमने प्रिंसिपल अमाउंट दे दिया है, एसआई दे दिया है, ठीक है ना, अमाउंट भी दे दिया है इनफैक्ट, और हमसे रेट ऑफ इंटरेस्ट भी दे दिया, हमसे टाइम पूछा है, तो कुछ इस इस टाइप के क्वेश्चंस हो सकते हैं। हाँ, कुछ क्वेश्चंस ऐसे हो सकते हैं कि टाइम आपको डेज में दिया हो और आपको उसको पहले ईयर्स में कन्वर्ट करना हो अपॉन 365 करके, तो कुछ उस टाइप के क्वेश्चंस है वो भी हम लोग देख लेते हैं, ठीक है ना। तो starting from a very good question, in how much time will the simple interest be half of its principal at 10% per annum. ये वाला क्वेश्चन भी हम इस टाइप का कर चुके हैं तो मैं इसको छोड़ देती हूँ। हम दूसरा क्वेश्चन करते हैं, इंटरेस्ट ऑन रुपीज 12,000, मतलब प्रिंसिपल कितना है हमारे पास यहाँ पर 12,000 का है। Interest on rupees 12,000 for 1 month, time कितना दे रखा है, 1 मंथ का दे रखा है, ठीक है ना, at a rate of 10% per annum, तो रेट कितना हो जाएगा 10% पर एनम इज, ठीक है। इंटरेस्ट पूछा है मेरे से, क्या पूछा है, एस आई पूछा है, तो अब हम फॉर्मूला लगा देंगे S I is equal to P R T upon hundred, ठीक है ना। तो S I is equal to principal कितना है 12,000, रेट कितना है 10 और टाइम कितना है 1 मंथ। 1 मंथ को ईयर में कन्वर्ट करो तो 1 मंथ जो होता है <coughs> 1 month is equal to 30 days, ठीक है ना। 1 मंथ को आप 30 डेज से कैलकुलेट करोगे तो ये कितना आ जाएगा अपॉन 365। इसको इस तरीके से सॉल्व कर लेना, 30 अपॉन 365 डिवाइडेड बाय 100। ये चीज़ क्लियर हुई आपको। अब देखो इसके अंदर क्या होगा, ये दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट जाएंगे तो S I will be equal to one two double zero multiply by thirty upon three sixty five, ठीक है। ज-, अब आप इसको ऐसे कर सकते हो कि आप इसको 5 से काट सकते हो, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। तो आप 1200 मल्टीप्लाई बाय छः अपॉन सेवेंटी थ्री करो, कुछ ये इस तरीके से आएगा 7200 अपॉन सेवेंटी थ्री। जब आप इस चीज़ को सॉल्व करोगे तो आपका अल्टीमेटली जो SIMPLE INTEREST है वो आ जाएगा। I think ये डेसिमल्स में आएगा तो आप अपना आंसर जो है वो डेसिमल में दे देना, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, एक काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है वो।
वो क्वेश्चन ये है कि Rajni and Mohini deposit three thousand and four thousand in a company, ठीक है ना। तो हम एक रजनी के लिए कॉलम बना लेते हैं और एक मोहिनी के लिए कॉलम बना लेते हैं, ठीक है। अब देखो Rajni and Mohini deposit three thousand and four thousand in a company, तो इसका प्रिंसिपल कितना हो गया, तीन हज़ार रुपये हो गया, और इसके लिए प्रिंसिपल कितना हो जाएगा, चार हज़ार रुपये हो जाएगा, ठीक है। At a rate of ten percent per annum, तो इसकी रेट कितनी हो गई, टेन परसेंट पर एनम, और इसका टाइम कितना हो जाएगा, थ्री इयर्स का हो जाएगा। और इसके लिए क्या बोला है, इसने क्या किया है, इसने भी रेट जो है वो टेन परसेंट ही रखा है, लेकिन इसका जो टाइम था वो टू एंड हाफ ईयर्स का ही था, ठीक है। अब इसने क्या पूछा है, the difference of the amounts, इनके अमाउंट में क्या डिफरेंस आया। तो सबसे पहले हम ये निकालेंगे कि अमाउंट जो रजनी को मिला तीन साल बाद वो कितना होगा। Amount is equal to S I plus principal. तो पहले हम इसका एस आई निकाल लेते हैं। इसका एस आई क्या हो जाएगा, पी मतलब थ्री थाउजेंड, आर मतलब कि टेन और टी मतलब थ्री अपॉन हंड्रेड, ठीक है। तो ये दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट जाएगा, ये कितना आ जाएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है ना, और यहाँ पर दो ज़ीरो ऐड हो जाएंगे। तो इसका जो SIMPLE इंटरेस्ट है वो कितना हुआ, नाइन हंड्रेड हुआ। अब इसका जो, अ, अमाउंट है वो क्या हो जाएगा, SIMPLE इंटरेस्ट प्लस अमाउंट, इसका अमाउंट था थ्री थाउजेंड, तो इसका हो जाएगा थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड, इसका अमाउंट रजनी का, ठीक है ना। अब मोहिनी की बात करते हैं। मोहिनी के लिए जो SIMPLE इंटरेस्ट होगा वो होगा फोर थाउजेंड, पी आर मतलब टेन और टी मतलब five by two upon hundred, ठीक है। दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कटा, ट्वेंटी फाइव, ये आ जाएगा forty multiply by twenty five, twenty five into four hundred होता है और एक ज़ीरो थाउजेंड। अगर इसका SIMPLE इंटरेस्ट थाउजेंड है तो इसका मतलब कि अब देखो अब क्या होगा, इसका जो अमाउंट है वो क्या हो जाएगा, थाउजेंड प्लस फोर थाउजेंड कितना हो जाएगा, फाइव थाउजेंड। तो मोहिनी को जो है वो फाइव थाउजेंड रुपीज़ मिले और रजनी को थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड मिले। अब amount of Mohini minus amount of Rajni will be equal to five thousand minus three thousand nine hundred, कितना आएगा, ग्यारह सौ रुपये। दोनों के अमाउंट के बीच में कितना डिफरेंस हुआ, ग्यारह सौ रुपये का डिफरेंस हुआ। आई होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर हो गया हो, ठीक है। चलो let's go to the next topic, let's go to the next question, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है वो ये है, find the interest on rupees twelve thousand five hundred at eighteen percent per annum for a period of two year four months. <coughs> देखो इंटरेस्ट कितना है यहाँ पर हमें फाइंड करना है, प्रिंसिपल कितना है 12,500, ठीक है ना, रेट कितनी है 18%, ठीक है ना। अच्छा पीरियड कितना है years, year is equal to मतलब जो टाइम है, टाइम है twelve, sorry two years four months, ठीक है ना, टू ईयर फोर मंथ्स। अब देखो ये वही वाली चीज़ है कि आपको सबसे पहले क्या करना है, टू ईयर फोर मंथ्स को किस में कन्वर्ट करना है, पहले तो ईयर्स में कन्वर्ट करना है। तो एक ईयर के अंदर कितने महीने होते हैं, बारह महीने होते हैं, ठीक है। तो एक मंथ में कितने ईयर हो जाएँगे, वन अपॉन ट्वेल्व ईयर, ठीक है। तो चार महीने में कितने ईयर हो जाएँगे, फोर अपॉन ट्वेल्व ईयर, मतलब वन अपॉन थ्री ईयर। तो फोर ईयर का मतलब क्या है, one by third of a year. तो अब वही हो जाएगा एस आई पी कितना हो जाएगा बारह हजार पाँच सौ, रेट ऑफ इंटरेस्ट अट्ठारह, टाइम कितना हो जाएगा two, one by three upon hundred. आप इसको सॉल्व कर लेना, आपका आंसर आ जाएगा S I will be equal to एक सौ पच्चीस मल्टीप्लाई बाय अट्ठारह और ये हो जाएगा seven upon three, three six eighteen. SIMPLE INTEREST will be equal to one twenty five multiply by seven six forty two. जब आप इस चीज़ को कैलकुलेट करेंगे तो आपका अपने आप क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये भी एक अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। अच्छा एक क्वेश्चन मैंने आपको बताया था, उन पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपको क्या करना पड़ता है, आपको डेज में दे दिया जाता है, तो आपको कुछ नहीं करना, डेज में कन्वर्ट कर लेना है। जैसे सेवेंटी थ्री डेज है, ठीक है ना। जैसे क्वेश्चन देखो, इस क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है कि find the rate of rate on rupees three fifty, ठीक है। अब फाइंड द इंटरेस्ट, आपको ऐसा ही फाइंड करना है, लेकिन आपको प्रिंसिपल दे रखा है, प्रिंसिपल कितना है तीन सौ पचास रुपये का है। अच्छा रेट कितने दे रखा है, फाइव परसेंट दे रखा है, और, अ, टाइम कितना दे रखा है सेवेंटी थ्री डेज, ठीक है ना। क्वेश्चन के अंदर जो मेन मेन चीज़ें हैं वो मैंने लिख ली है, क्योंकि क्या होता है क्वेश्चन को आप पूरा लिखो उसको, उसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है, तो हम ज़्यादा एक ही पर्टिकुलर लेक्चर में ज़्यादा क्वेश्चंस कवर नहीं कर पाते हैं। तो मैं ये सोचती हूँ कि जो भी आपको क्वेश्चंस में दे रखा हो वो मैं आप बोर्ड पे लिख दूँ और क्या फाइंड करना है वो भी लिख दूँ, तो उसके हिसाब से हम क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ऐसा ही दे रखा है, प्रिंसिपल दे रखा है, rate of, rate of interest दे रखा है और टाइम दे रखा है सेवेंटी थ्री डेज। अब आपको इस सेवेंटी थ्री डेज को किस में कन्वर्ट करना है, थ्री सिक्सटी फाइव अपन को ईयर में कन्वर्ट करना है। <coughs> अब हम ये देखते हैं सेवन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और ये देखो सेवेंटी थ्री मल्टीप्लाई बाय फाइव कितना होता है थ्री सिक्सटी फाइव। तो इसका मतलब कि सेवन थ्री थ्री डेज क्या है one by five of a year. तो हमने इसको पहले ईयर में कन्वर्ट कर लिया, फिर हमने क्या किया सबसे पहले SIMPLE इंटरेस्ट फाइंड करना है, पी कितना हो जाएगा 350, रेट ऑफ इंटरेस्ट 5 और टाइम कितना हो जाएगा वन बाय फाइव, ठीक है ना, अपॉन हंड्रेड। अब आप इसको सॉल्व करो, 5 से 5 कटा, एक जीरो से एक जीरो कटा, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, SIMPLE इंटरेस्ट कितना आ जाएगा सेवन बाय टू। ये चीज़ क्लियर हुई है आपको, ठीक है। सेवन बाय टू कितना होता है 3.5, तो थ्री पॉइंट फाइव रुपीज़ के इक्वल आ गया ये, ठीक है। इसके अलावा हम एक क्वेश्चन और करते हैं। Equal sum of 7200 were lent to Megha and Priya. तो हमने दो लोगों को इक्वल सम लेंट किया, तो सबसे पहले हम कॉलम बना लेते हैं, एक तो मेघा का आएगा और एक किसका आ जाएगा, प्रिया का आ जाएगा, ठीक है ना। Equal sum of rupees 7200, तो इसका प्रिंसिपल कितना हो जाएगा 7200 और इसका प्रिंसिपल कितना हो जाएगा 7200। Were lent to Megha and Priya at 5% per annum, ठीक है ना। तो इसकी रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी हुई 5% पर एनम और इसकी रेट ऑफ इंटरेस्ट भी क्या हुई 5% पर एनम, ठीक है। लेकिन इसका जो टाइम था वो तो 4 इयर्स ही था, ठीक है ना, और इसका जो टाइम था वो क्या था 5 इयर्स था। तो इसने बोला find the difference of the interest paid by Megha and Priya. पहले वाले क्वेश्चन में आपको ये पूछा था कि उनको जो अमाउंट मिलेगा उनके बीच का डिफरेंस निकालो, ठीक है ना, रजनी और मोहिनी का जो भी अमाउंट मिलेगा। और इस वाले क्वेश्चन में पूछा है मेघा और प्रिया के इंटरेस्ट जो वो पे करेंगे उनके बीच में कितना डिफरेंस है। तो बस क्वेश्चन वही वै-, वैसे ही करना है, बस फर्क इतना है, पहले हमने अमाउंट निकाला था, अब हम SIMPLE इंटरेस्ट निकाल लेंगे। तो सबसे पहले हम ये कैलकुलेट करते हैं कि मेघा कितना SIMPLE इंटरेस्ट पे करेगी, तो वो क्या हो जाएगा, पी उसका हो जाएगा 7200, rate of interest is 5, time is for 4 years upon 100। अब ये कितना आ जाएगा 25, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब ये चीज़ आ जाएगी फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, और <coughs> इस तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो SIMPLE इंटरेस्ट paid by Megha is 1440 and for Priya, Priya जो SIMPLE इंटरेस्ट पे करेगी वो हो जाएगा 7200 मल्टीप्लाई बाय 5 मल्टीप्लाई बाय 5 अपॉन 100। तो फाइव ट्वेंटी ज़ा हंड्रेड, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फोर वन ज़ा फोर, फोर एट ज़ा थर्टी टू, अट्ठारह सौ। तो इसको कितना SIMPLE इंटरेस्ट मिला, 1800 का इसको पे करने को मिला। अब इनके SIMPLE इंटरेस्ट के बीच का आप क्या निकालो, डिफरेंस निकाल लो, तो 1800 माइनस 1440, तो आपका आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, आ जाएगा। आई होप आपको ये क्वेश्चन जो है वो क्लियर हुआ हो, ठीक है ना। ये इस टाइप के क्वेश्चंस हैं। इसके अलावा मैं देख लेती हूँ अगर अभी एक दो क्वेश्चंस और होंगे तो आपको मैंने कवर वैसे सारे करवाई दिए हैं। एक क्वेश्चन हम और कर लेते हैं, लास्ट क्वेश्चन, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है वो ये है, ये क्वेश्चन जो है वो ये है, a sum of, uh, a sum becomes 28 by 25 of itself. मतलब कि प्रिंसिपल जो है, अगर वो प्रिंसिपल है तो अमाउंट क्या हो जाएगा, 28 बाय 25 ऑफ इटसेल्फ, ठीक है, इन 5 ईयर्स, 5 साल के अंदर वो इतना हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे से पूछा है कि I have to find the rate of interest. तो देखो सबसे पहले क्या हो जाएगा, अ, SIMPLE इंटरेस्ट हम फाइंड करते हैं। SIMPLE इंटरेस्ट क्या हो जाएगा, principal into rate of interest five, sorry rate of interest हमें फाइंड करना है और टाइम है मेरे पास 5 ईयर्स अपॉन 100, तो ये आ जाएगा पी आर अपॉन 20। ये क्या आ जाएगा मेरा SIMPLE इंटरेस्ट, ठीक है ना। अब अमाउंट जो होता है वो क्या हो जाएगा, 28 बाई 25, तो 28 by 25 of principal amount is equal to simple interest P into R upon 20 plus principal, यही था। अब हम इन इक्वेशन से पी को काट देंगे, ठीक है, या फिर आप इसको ऐसे कर लो, देखो अगर आपको कंफ्यूजन है इस चीज़ का तो देखो इसको काटो भी मत, सबसे पहले पी को इधर लेके चले जाओ, तो 28 पी अपॉन 25, ठीक है ना, minus P equal to R upon 20। ये चीज़ क्लियर हुई। अब यहाँ पर अगर हम बात करें 28 माइनस ट्वे-, अच्छा इसका एलसीएम लो आप, कितना आ जाएगा, three P upon twenty five is equal to R upon twenty, ठीक है। <coughs> ये चीज़ क्लियर हुआ आपको। अच्छा यहाँ पर भी हमें प्रिंसिपल लगाना था, यहाँ पर भी एक प्रिंसिपल लगाना था, ये पी था, ये P R upon twenty plus P. मैंने कुछ नहीं किया, इस वाले प्रिंसिपल को मैं कहाँ लेके आ गई हूँ, लेफ्ट हैंड साइड लेके आई हूँ, ठीक है ना। तो three P upon twenty five हो जाएगा और यहाँ पर पी आर अपॉन ट्वेंटी हो जाएगा। अब यहाँ पी से पी कट जाएगा, ठीक है ना, तो three into twenty upon twenty five आ जाएगा, ये रेट ऑफ इंटरेस्ट आ जाएगी। और ये कितना हो जाएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव फोर ज़ा twenty, twelve upon five will be your rate of interest. ये चीज़ क्लियर हुई आपको, ठीक है ना। तो मैंने इस लेक्चर में कोशिश की है कि आपको सारे, आ, काफ़ी सारे जो टॉपिक्स हैं वो कवर हो सके, ठीक है ना। काफ़ी सारे जो भी टॉपिक्स जो एसआई से रिलेटेड थे, SIMPLE इंटरेस्ट से रिलेटेड थे, वो सारे कवर हो सके, सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टाइप के क्वेश्चंस करवा लिए। सबसे अच्छा ये रहा, स्टार्टिंग में ही मैंने आपको N S T S C previous year में जितने भी क्वेश्चंस आए थे इस SIMPLE इंटरेस्ट से रिलेटेड, उसके मैंने टाइप्स करवा दिए। तो बेसिकली यही फॉर्म होता है। बाकी सारे यही क्वेश्चंस आते हैं कि आपको क्या होता है, जैसे पी आर टी, ये तीन चीज़ें हैं और एस आई, ये चार होती है ना भाई, एक ही इक्वेशन में चार वेरिएबल होते हैं, तो आपको तीन वेरिएबल दे देंगे और एक वेरिएबल पूछ लेंगे। जैसे कि अगर आपको प्रिंसिपल, रेट और टाइम दे दिया तो आपसे SIMPLE इंटरेस्ट पूछ लिया, फिर आपको एस आई, पी और आर दे दिया तो टी पूछ लिया, तो ऐसे ये चीज़ें क्या है चलती रहती है, ठीक है। तो अब आई होप आपको ये चैप्टर क्लियर हुआ होगा और ये क्वेश्चंस भी क्लियर हुए होंगे, ठीक है ना। Thank you.